अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ saag puri की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं, जो कि बच्चे, बड़े सभी का फेवरेट नाश्ता होता है, जिसे हम मेरे स्टाइल में बनाना सिखाएँगे। तो आइए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम puri का डो तैयार करेंगे। तो यहाँ हमने वन kg Maida लिया है। आप अगर कम क्वांटिटी लेना चाहते हो तो ले सकते हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक वन टीस्पून। इसके साथ ही डाल देते हैं half teaspoon baking soda. Baking soda डालना ज़रूरी होता है, तभी puri अच्छे से फूलती है। उसके साथ ही ऐड करेंगे हम टू टेबलस्पून Rava. रवे से puri में क्रिस्पीनेस आती है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे मैदे के साथ। मिक्स करने के बाद इसमें ऐड करेंगे तेल हाफ कप। तेल डालने से puri सॉफ्ट होती है। अब तेल को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे आटे के साथ। अब इसका डो तैयार करेंगे थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर। तो ये देखिए हमने puri का डो तैयार कर लिया है। अब हम इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। तब तक हम saag बना लेते हैं। तो यहाँ saag के लिए हमने दो medium size की प्याज लिए हैं और कुछ वेजिटेबल्स लिए हैं, जिसमें हमने दो medium size के आलू लिए हैं, चार से पाँच टमाटर लिए हैं, दस से बारह Binees ki phalli ली है और एक Carrot लिया है जिसे हमने गोलाई में काटा है और चार से पाँच Donde लिए है जिसे भी हमने गोल काट लिया है। और इसके साथ हमने मटर ली है हाफ कप और कुछ मसाले लिए हैं हमने, जिसमें हमने टू टेबलस्पून खोपरा लिया है, वन टेबलस्पून हमने ज़ीरा लिया है, वन टेबलस्पून हमने धनिया लिया है। इसे रो, हमने रोस्ट कर लिया है हल्के से। तो सबसे पहले हम कुकर में तेल चढ़ा लेते हैं। तेल हमने एक कप लिया है, जिसमें हम ये प्याज फ्राई करेंगे अच्छे से। फ्लेम मीडियम रखेंगे। जब प्याज थोड़ी सी लाल हो जाए, प्याज थोड़ी सी नरम भी हो चुकी है और लाल भी हो चुकी है, अब हम इस पॉइंट पर इसमें ऐड करेंगे सारे वेजिटेबल्स जो हमने काट कर रखे हैं। इसमें हम सिर्फ मटर और टमाटर नहीं डालेंगे। मटर थोड़े से डेलिगेंट होते हैं, अगर हम कुकर लगाएँगे तो वो टूट जाएँगे और टमाटर से पानी छूटता है, इसीलिए हमने नहीं डाला है अभी से। इसे वेजिटेबल्स को इस तरह से हम फ्राई कर लेंगे पहले, और साथ ही हम दही में कुछ मसाले वगैरह भी ऐड कर लेंगे जिसे हम तरकारी में लगाना है। तो यहाँ हमने एक कप दही लिया है, जिसमें हम सबसे पहले डाल देते हैं मिर्ची टू टीस्पून, हल्दी जाएगी हाफ टी स्पून, उसके साथ ही ऐड करेंगे टू टीस्पून नमक, फिर डाल देते हैं अदरक लहसुन पेस्ट वन टीस्पून, और जो मसाले हमने रोस्ट कर कर रखे थे खोपरा और ज़ीरा धनिया पाउडर, और साथ ही हम इसमें Garam Masala भी ऐड कर रहे हैं, वो भी डाल देंगे।
इसके साथ ही डाल देते हैं टमाटर, जिसे हमने मोटा मोटा काट लिया है, क्योंकि puri के saag में ज़्यादातर टमाटर मोटे ही रहते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इस पेस्ट को हम इस वेजिटेबल्स में ऐड कर लेंगे। अच्छे से भुनेंगे, अभी पानी नहीं डालेंगे। अच्छे से भुनेंगे इसे। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे मेथी। एक पाँच मिनट और भुनेंगे, फिर इसके बाद ऐड करेंगे एक कप पानी। अब इसका कुकर लगाकर हम तीन से चार सीटी का इंतज़ार करेंगे ताकि वेजिटेबल्स अच्छे से गल जाए। तो तीन सीटी बाद देखिए वेजिटेबल्स अच्छे से गल चुके हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे एक से डेढ़ गिलास। अब हम इसमें डाल देते हैं मटर और साथ ही डाल देते हैं हरा मसाला, जिसमें हमने कोतमीर, पुदीना और दो से तीन हरी मिर्च ली है। अब पानी बॉईल होने का वेट करेंगे हम। पानी को अच्छे से पकने देंगे। और यहाँ हमने टू टेबलस्पून हमने Roasted dal यानी कि फुले चने की दाल ली है, जिसे हमने हल्का सा रोस्ट कर लिया है। अब हम इसका पाउडर बना लेंगे। तो ये देखिए हमने इसका पाउडर बना लिया है। अब इसका पेस्ट बनाएँगे थोड़ा सा पानी डालकर। बिल्कुल हम कड़ी को किस तरह लगाते हैं, आटा उसी तरह लगाना है इसे भी। तो ये देखिए पानी अच्छी तरह से बॉईल होने लगा है। अब हम इसमें फुले चने की दाल का पेस्ट लगा लेंगे आहिस्ता आहिस्ता चलाते हुए, ताकि लम्स ना आए। और एक पाँच मिनट इसे अच्छे से पकने देंगे। आपको कितना थिकनेस चाहिए उस हिसाब से आप लगा लीजिएगा। तो पाँच मिनट बाद ये देखिए ये अच्छे से पक रहा है। अब इसे एक पाँच मिनट और सिम पर रखेंगे हम। तो ये देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट रेडी है। अब फ्लेम ऑफ कर कर रख देंगे। अब हम puri की तरफ चलते हैं। बिल्कुल हमारा saag रेडी है। अब ठंडा होने पर ये और गाढ़ा हो जाएगा। तो ये देखिए आटा हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हम इसके पेड़े बना लेंगे। तो हम पेड़े बनाते वक्त हाथों को तेल लगाकर पेड़े बना लेंगे। तो यहाँ हमने कुछ पेड़े बना लिए हैं puri के। अब हम इसे बेलना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम हाथों को इसी तरह से तेल लगाकर इसे पेड़े को गोल गोल करेंगे। उसके बाद इसे बेलेंगे। इसमें हम खुश्की नहीं लगाएँगे। खुश्की से ये होता है कि तेल भी जल्दी से ख़राब हो जाता है और थोड़ा सा ये puri के साथ लगता है अच्छा नहीं लगता। तो इसे इसी तरह से बेलेंगे, थोड़ी सी परेशानी होगी, उसके बाद नहीं होगी। तो ये देखिए हमने puri को इसी तरह से बेल लिया है। अब हमने इसे फ्राई करना शुरू कर दिया है। और जब भी आप puri फ्राई करें, तेल ज़्यादा से ज़्यादा रखिए और puri पर इस तरह से तेल डालते हुए फ्राई करिए, तभी अच्छे से फूलेगी। ये देखिए, puri अच्छे से फूल गई है, इसे पलटा लेंगे। इसी तरह से दूसरी बारी भी बेल लेंगे हम, इसे निकाल लेते हैं हम। दूसरी वाली puri को भी हमने बेल दिया है, इसी तरह से फ्राई करेंगे इसे भी। किनारों को इस तरह से प्रेस करेंगे, तभी और अच्छे से फूलेगी और इसी तरह से ऊपर से हम तेल डालते आएँगे, इसे पलटा लेंगे। तो दोनों तरफ़ से ये फ्राई हो चुकी है, अब इसे कढ़ाई के बाहर निकाल लेंगे। बस इसी तरह से सारे puri हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा बहुत ही मज़ेदार नाश्ता, saag और puri बिल्कुल रेडी है। तो आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और आपने अभी तक मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिए। तो फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।